नमश्कार जे मैं आज एक बहुत बड़ा एहलान करने जा रहा हूँ जैसा कि सब को पता है कि आमादवी पार्टी सच्चे दिल से इमानदार पार्टी है आमादि पार्टी एक एंटी कॉर्प्शन अंदोलन से निकली हुई पार्टी है और आमानीपाटी की दिली और पंजाब की सरकारें तहे दिल से इमानदार सरकारें है हमें एक पैसे की भी हेरा फेरी बरदाश्ट नहीं करेंगे जब मैं पंजाब में चुनाप परचार करता था गाउं गाउं जाता था कस्वों में जाता था तो लोगों के चेहरे पर मैं एक उमीद देखता था लोगों की आँखों में एक उमीद मुझे नजर आती थी कि शायद कोई आएगा जो हमें ब्रिष्टाचार की इस दलदल से बचाएगा जब मेरा नाम मुख्यमंत्री के लिए अनाूंस किया गया तब भी मुझे अरविंद केजरिवाल जी ने कहा था कि भगवन जो मर्जी हो जाए हमने ब्रिष्टाचार बरदाश्ट नहीं करना मैंने उनको बचन दिया था कि एक पैसे के भी हेरा फेरी बरदाश्ट नहीं करेंगे चाहे वो अपने हो हेरा फेरी करने वाले चाहे बेगाने हो इसी सिलसले में मेरे ध्यान में एक केस आया कि मेरी सरकार का पंजाब सरकार का कैबनेट मंतरी अपने डपार्टमेंट में टेंडर और बाकी खीद फूक्त में से एक प्रसेंट कमिशन मांग रहा था तो मैंने उसको गमीरता से लिया यह मामला सिर्फ मेरे पास यह मीडिया के पास इसकी कोई जानकरी नहीं विरोधियों के पास इसकी कोई जानकरी नहीं मैं चाहता तो इसको दबा सकता था अगर मैं ऐसा करता तो मैं लाखों करोडों पंजाबियों का दिल तोड़ता जिन्होंने मुझे पर यकीन किया तो मैं अपनी पार्टी की जो बिचार धारा है उसके भी खिलाब होता और मैं एक्शन लेने जा रहा हूं उस मंत्री का नाम है डॉक्टर बिजे सिंगला जो के सिहत मंत्री है पंजाब में कैबिनेट में थे जब मैंने उनको ये सबूत दिखाए तो उन्होंने अपना गुन है हमारी रिश्वत खोरी के खिलाफ मैं सबको कहना चाहता हूं कि अब सिस्टम बदल गया है चाहे आप अफसर हो चाहे पंजाम में किसी राजनीतिक पद पर हो चाहे बिपक्ष में हो चाहे सरकार में हो अब सिस्टम बदल गया है अब एक रुपे की भी हेरा फेरी नहीं चलेगी हम एक प्रसेंट लोगों का एक प्रसेंट पैसा भी बचाएंगे लोगों की जेबों पर डाका नहीं डलने देंगे और यह इतिहास में दूसरी बार हो रहा है 75 साला इतिहास हो गया देश का अजादी को बाद 75 साल हो गया यह दूसरी बार हो रहा है इतिहास में पहले 2015 में अर्विंद केजरिवाल जी ने अपने फूड स्प्लाई मिनिस्टर को 5-6 लाखर पहिया आडियो पर मांगते हुए उसी आडियो को सुनकर उनको मंत्री मंडल से ब्रखास्त किया और केस CBA को दिया और आज पंजाब सरकार ये फैसला लेने जा रही है कुछ पिपक्षी पार्टियां वाले ये सवाल उठा सकते हैं कि देखो दो महिने में ही भगवंतमान की सरकार में एक करप्ट मंत्री पकड़ा गया मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि उस पर एक्शन भी महीं ले रहा हूँ इससे पहले कई मुख्य मंत्रियों ने ये कबूल किया था कि मेरे मंत्री मंद्र में बहुत से मंत्री जो हैं माफिया से जुड़े हूए हैं और करॉप्शन करते हैं लेकिन उन्होंने कोई आक्शन नहीं लिया लेकिन आमादमी पार्टी कट्टर इमानदर पार्टी है हम अपने मंत्री पर सक्त एक्षन ले रहे हैं और पुलिस का मामला भी पुलिस को उसके खिलाब कारवाई करने के नर्देश भी दे रहे हैं बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके दिल में जिनके दिमाग में ये धारना है कि ये कुरॉप्षन का ताना बाना बहुत बढ़ा है ये तूट नहीं पाएगा ये कुरॉप्षन ऐसे चलती रहेगी बिल्कुल भी ऐसा नहीं है अगर निय सच्ची हो सब कुछ हो सकता है अर्विन केजरिवाल जैसे भारतमा के सपूत हो जिन्होंने पार्टी ही एंटी क्रॉप्षन मुव्मेंट से निकल कर बनाई और उनके साथ मेरे जैसे हजारों वतन प्रस्त सिपाही हो तो ये देश बदल सकता है भगत सिंग जी को ये कभी भी चिंता नहीं थी अजादी कैसे आएगी उनको चिंता ये थी कि अजादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा कई फिर तो नहीं लूट मचेगी लेकिन हम भगत सिंग के सपनों की अजादी को घर-गर तक पहुंचाने के लिए वचनबद हैं इसी सिलसले में हमने ये एक्षन लिया है मैं फिर दुबारा कहना चाहता हूँ बिष्टाचारियों को जो देश को लूट रहे हैं जो गरीबों का हक मार रहे हैं तो क्रॉप्शन फ्री कंट्री बनाना अर्विन केज रिवाल जी का सपना है और देश को आगे बढ़ाना उनके सभी हजारों लाखों की गिंती में सिपाहों का सपना है इनकलाब जन्दाबाद